Hello friends, welcome to EDUCATIONAL INSIGHT. रात के उत्पात भय से भीत जन जन भीत कन कन, किंतु प्राची से उषा की मोहिनी मुस्कान फिर फिर, नीड़ का निर्माण फिर फिर, नेह का आह्वान फिर। दोस्तों, ये हरिवंश राय बच्चन जी की कविता है कि विध्वंस का तांडव कितना भी क्यों ना हो, किंतु पूरब से उषा की मोहिनी मुस्कान निकलती है, फिर सवेरा होता है। ऐसे ही दोस्तों, राज्य कर्मचारियों और केंद्र कर्मचारियों का जो डीए है उस पे कोरोना नामक वैश्विक महामारी ने ग्रहण लगा दिया। लेकिन दोस्तों, वो मोहक पल आखिर आ ही गया। वो आशा और उमंग व्यक्तियों की ज़िंदगी में फिर से दोस्तों घर करेगी। और बड़ी खुशी की बात है कि केंद्र सरकार ने दोस्तों घोषणा कर दी है और केंद्र सरकार के घोषणा के बाद राज्य सरकार के जो कार्मिक हैं उनमें आशा और उमंग बढ़ गई है, क्योंकि अब राज्य कर्मचारियों को भी डीए जल्द मिलेगा। दोस्तों, बात करते हैं राज्य मुख्यालय से। जी हाँ दोस्तों, केंद्र सरकार द्वारा केंद्रीय कर्मचारियों के लिए महंगाई भत्ता और महंगाई राहत के भुगतान के फैसले से लाखों राज्य कर्मियों को डीए मिलने की उम्मीद बढ़ गई है। जनवरी 2020 से वेतन वृद्धि के नाम पर शून्य चल रहे कर्मचारियों को एक मुश्त यानी ग्यारह फीसदी महंगाई भत्ता, महंगाई यानी डीए डीआर राहत मिलेगी। इसके साथ ही जुलाई माह के वेतन के साथ करीब तीन फीसदी सालाना वेतन वृद्धि का लाभ भी मिलने की उम्मीद है। ग्यारह फीसदी महंगाई भत्ता डीए मिलने पर कर्मचारियों का महंगाई भत्ता बढ़कर अट्ठाईस फीसदी हो जाएगा। अभी यह सत्रह फीसदी है। देश में कोरोना संक्रमण का प्रसार होने के बाद जनवरी 2020, जुलाई 2020 और जनवरी 2021 के महंगाई भत्ते के भुगतान पर राज्य सरकार ने रोक लगा दी थी। यह घोषणा की गई थी कि जुलाई 2021 में महंगाई भत्ते का भुगतान किया जाएगा। जनवरी 2020, जुलाई 2020 तथा जनवरी 2021 के महंगाई भत्ते की दर ग्यारह फीसदी बन रही है। इस बढ़े हुए महंगाई भत्ता, महंगाई राहत को एक जुलाई से केंद्रीय कर्मचारियों व पेंशनर्स को दिए जाने की घोषणा केंद्र सरकार ने कर दी है। केंद्र सरकार द्वारा इससे संबंधित अधिसूचना जारी होने के बाद राज्य सरकार भी इसी दर पर डीए व डीआर दिए जाने की घोषणा करेगी। राज्य सरकार के करीब 15 लाख कर्मचारियों व 12 लाख पेंशनर्स को 11 फीसदी डीए व डीआर देने के साथ ही करीब तीन फीसदी सालाना वेतन वृद्धि का लाभ दिए जाने की स्थिति में सरकार के खजाने पर करीब तीन हजार करोड़ का अतिरिक्त भार आएगा। बताया जाता है कि जुलाई 2021 का डीए डीआर भी करीब चार फीसदी बन रहा है। इसका भुगतान अक्टूबर नवंबर में दिए जाने की तैयारी दोस्तों की गई है। तो दोस्तों, तीन लाख से अधिक केंद्रीय कर्मचारी उत्तर प्रदेश में तैनात हैं। ढाई लाख से अधिक केंद्र सरकार के पेंशनर उत्तर प्रदेश में पंद्रह लाख से अधिक राज्यकर्मी व बारह लाख से अधिक पेंशनर भी हैं। दोस्तों, क्या कहते हैं यादवेंद्र मिश्र जी? आप अध्यक्ष हैं उत्तर प्रदेश सचिवालय संघ के। प्रदेश सरकार महंगाई भत्ते की रोकी गई किस्तों का भुगतान एकमुश्त करने संबंधी अपने वादे को पूरा करे। केंद्र सरकार ने अपने कर्मचारियों व पेंशनर्स के लिए ग्यारह फीसदी डीए व डीआर की घोषणा कर दी। तो दोस्तों, प्रदेश सरकार भी निश्चय है इसे कर देगी। दोस्तों, आज के लिए इतना ही। ये खुशखबरी भरी न्यूज़ आपको कैसी लगी? यदि आपको अच्छी लगी है तो दोस्तों प्लीज़ आप इसे लाइक करें, चैनल पे कमेंट करें। और दोस्तों, अगर आप चैनल पे नए हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं तो दोस्तों प्लीज़ इसे सब्सक्राइब कर लें। जब भी आप सब्सक्राइब बटन प्रेस करते हैं, बराबर से एक बेल आइकन आता है, उसे प्रेस करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching and listening. This is Ajay Prakash Dubey signing off.